नमस्कार दोस्तों, BLESSING STUDY POINT में आप सबका स्वागत है। आज से ये सीरीज़ शुरू हो रही है जिसका नाम है यू टीच मी। तो इसमें Mixup question रहेंगे जो कि एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे, क्योंकि ये वे क्वेश्चन रहेंगे जो कि बार-बार पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं। अगर कोई पर्सन छुटता भी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ, अपना नाम बताएँ, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में आपका नाम और आपका कमेंट के बारे में मैं बता सकूँ और उस क्वेश्चन के ऊपर मैं वीडियो बना सकूँ। तो ज़्यादा बात हम नहीं करेंगे। अंत में मैं अपना मोबाइल नंबर भी दे दूंगा जिसमें आप व्हाट्सएप के माध्यम से अपनी फ़ोटो भी सेंड कर सकते हैं, ताकि मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपकी फ़ोटो डालकर आपके क्वेश्चन को दिखा सकूं। तो शुरू करते हैं। पहली ये क्वेश्चन रहेगा, पहला ये पार्ट रहेगा, तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि किस शहर को भारत के स्कॉटलैंड के रूप में भी जाना जाता है? तो हमारा आंसर रहेगा कुर्ग। कुर्ग को भारत के स्कॉटलैंड के रूप में भी जाना जाता है। कुर्ग को कोडगु भी कहा जाता है। अगर पूछा जाए कि आंग्ला भाषा में कोडगु को क्या क्या कहा जाता है तो कुर्ग हमारा आंसर रहेगा। और ये भारत के कर्नाटक प्रांत का एक जिला है। अगर ये पूछा जाए कि भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक जिला कौन सा है तो वो भी कुर्ग ही है और इसका मुख्यालय मेडिकेरी में है। इस क्वेश्चन में इतना ही, बढ़ते हैं नेक्स्ट question, question की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्श गैस का दूसरा नाम क्या है? तो दोस्तों मार्श गैस का दूसरा नाम मीथेन है, मीथेन गैस। तो इसका रासायनिक सूत्र है सी एच फोर। ये बनती कैसे है? वायु की अनुपस्थिति में दलदली स्थानों पर पेड़ पौधों और कार्बनिक पदार्थों के गलने सड़ने से बनती है। तो अगर दोस्तों ये पूछा जाए कि पंक गैस कौन सी है, तो पंक गैस भी मीथेन गैस को ही बोलते हैं। और एक क्वेश्चन काफ़ी टाइम पहले पूछा जाता था SSC सीजीएल में कि भैंस के जब जुगाली करती है भैंस तो कौन सी गैस निकलती है? तो भैंस या कोई भी जानवर जुगाली करता है तो वो भी उस वक्त भी मीथेन गैस ही निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंपारण सत्याग्रह का संबंध किससे है? तो चंपारण सत्याग्रह का संबंध है नील की खेती से। तो नील की खेती का विरोध क्यों हुआ ये भी जान लेना जरूरी है। तो नील की खेती अंग्रेजों के द्वारा भारतीय किसानों से ज़बरदस्ती करवाई जाने वाली खेती थी, पहली बात तो यही है। तो अंग्रेज एक कानून लेकर आए जिसके तहत जो भारतीय किसान हैं उनकी ज़मीन पर 15 से लेकर 20% के हिस्से पर नील की खेती करना अनिवार्य कर दिया। अब नील की खेती बार-बार होने पर जो ज़मीन की पौष्टिकता है उस पर प्रभाव आने लगा, जिसके कारण कि उस दूसरी फसल पर प्रभाव आने लगा। तो परिणाम स्वरूप किसानों ने विरोध शुरू कर दिया जिसका नाम नील विद्रोह रखा गया। किसानों के द्वारा नील विद्रोह अठारह ईस्वी में शुरू हुआ। अब देखते ही देखते गांधी जी ने भी ये विद्रोह शुरू कर दिया गया। गांधी जी के द्वारा भी बिहार के चंपारण जिले के बड़हरवा लेखन सेन गांव से सन 1917 में एक सत्याग्रह हुआ, जिसका नाम चंपारण सत्याग्रह रखा गया। अब अगर ये पूछा जाए कि गांधी जी के द्वारा, गांधी जी के नेतृत्व में भारत में किया गया पहला सत्याग्रह कौन सा है, तो गांधी जी के द्वारा जो पहला सत्याग्रह जो भारत के अंदर किया गया था वो था चंपारण सत्याग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रथ यात्रा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो इसमें जो ऑप्शन थे वो काफ़ी ही कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे थे। तो हम ऑप्शन भी देख लेते हैं, कोणार्क, पुरी, द्वारका, हरिद्वार। तो इन सभी ऑप्शन का जो रिलेशन है वो धार्मिक स्थलों से है, तो यहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, लेकिन हमारा आंसर है पुरी। पुरी कहाँ पर है? उड़ीसा के अंदर। तो उड़ीसा से रिलेटेड हम काफ़ी क्वेश्चन भी देख लेंगे। तो जो ये 2022 में ये आयोजन रथ यात्रा महोत्सव कब हुआ? तो ये इसका आयोजन हुआ एक जुलाई से शुरुआत की हुई थी और 12 जुलाई को समापन हुआ था। ये क्यों मनाया जाता है? हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल आषाढ़ मास की द्वितीया तिथि को भगवान जगन्नाथ अपने भाई बलराम और बहन सुभद्रा के साथ अपनी मौसी के घर जाते हैं। इसी उपलक्ष्य में ये रथ यात्रा निकाली जाती है। अब हमारा आंसर था पुरी। पुरी उड़ीसा में पड़ता है। उड़ीसा की प्रमुख नदियाँ कौन सी है, ये भी हमें पता होना चाहिए। तो इसकी प्रमुख नदियाँ हैं ब्राह्मणी, सालंदी, इंद्रावती, महानदी, वंशधारा। और यहाँ की भाषा है, जो भाषाएं हैं उड़िया और मगधी भाषा है। राजकीय पशु की बात की, की जाए तो राजकीय पशु है सांभर। और साक्षरता दर यहाँ की 76.68% यहाँ की साक्षरता दर है। राजधान राजधानी की बात की जाए तो भुवनेश्वर यहाँ की राजधानी है। अच्छा दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो के माध्यम से अच्छी जानकारी प्राप्त हुई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं। आपका रिस्पॉन्स ही बताएगा कि मैं नेक्स्ट वीडियो किस तरह के क्वेश्चन लेकर आऊँ। आप कमेंट बॉक्स में भी आप बता सकते हैं कि मैं इस क्वेश्चन के ऊपर अपनी नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ। तो मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।